इसी में करोना का कहर जारी है, बहुत जादा करोना बढ़ गया है और उसी के मद्दे नजर पिछले हफ़ते हम लोगों ने एक हफ़ते छे दिन का लॉक्डाउन लगाया था जो कि कल सुबह पांच बजे खतम हो रहा है जिस तरह से तेजी से केसे बढ़ रहे हैं दिल्ली के अंदर उसको देखते वे लॉक्डाउन लगाना बहुत जरूरी हो गया था यह एक तरह से आखरी हत्यार है कोरोना के से डील करने के लिए लेकिन जिस तरह से केसिस बढ़ रहे थे यह आखरी हत्यार इस्तेमाल करना जरूरी हो गया था लेकिन अभी भी कोरोना का कहर जारी है और कोरोना कम नहीं हो रहा तो इसलिए उसके मद्दे नजर कई लोगों के भी जनता के बीच में भी जब हम लोगों ने बात करने की कोशिश कि सबका मत यही है कि लॉक्डाउन को भी और बढ़ाना चाहिए तो लॉक्डाउन को दिल्ली के अंदर एक हफते के लिए और बढ़ाया जा रहा है अगले सोमवार को सुबह पांच पजे तक के लिए इस इतनी संक्रमन दर हमने दिल्ली में तो नहीं देखी बाकी दुनिया भर में हो सकता हुई हो कहीं पर लेकिन 36-37 परसेंट तक संक्रमन दर पहुँच गई है पिछले एक दो दिन से थोड़ी सी कम हुई है आज 30 के नीचे आई है 39 पॉइंट कुछ आई है मैं यह नहीं कह रह हैं कि करोना से हम लोगों को मुक्ती मिले पिछले कुछ दिनों से हम देख रहे हैं कि दिल्ली में ऑक्सीजन की काफी ज्यादा समस्या हो रही है दिल्ली में ऑक्सीजन की काफी कमी महसूस हो रही है हमने हां दिल्ली की इस वक्त जरूरत 700 टन की है और हमें केंद्र सरकार से 480 टन एलोट हुई है कल 10 टन और एलोट किया केंदर सरकार ने 490 टन अब दिल्ली को एलोट हुई है लेकिन ये पूरी एलोटमेंट भी अभी दिल्ली में नहीं आ रही है इसका भी काफी कम एक तरह से कल 330-335 तक ही दिल्ली पहुँची है तो 700 टन की जरूरत है इतने करोना की हमारी में उसके मुकाबले में 330-335 ही पहुच रही है ये जो ऑक्सीजन की कमी है दिल्ली के अंदर ऑक्सीजन पहुच नहीं रही है जगे जगे से जो ऑक्सीजन आनी है ये बहुत बड़ा कारण है जो ऑक्सीजन की कमी जगे जगे अस्पतालों में महसूस हो रही है लेकि एक अस्पताल जहां जहां कमी है वहां सप्लाइर से मैनिफेक्चरर से ट्रक ड्राइवर से जो ले के आ रहा है उससे फोन करकर के कोशिश कर रहे हैं कि समय पे अस्पताल में पहुंचे मैं यह नहीं कहूंगा कि सारी कोशिशें कामयाब रही कई जगे फेल भी हुए हम लोग और कई जगे हम समय पे ऑक्सीजन पहुंचाने में हमारी टीम कामयाब भी हुई तो सबसे पहले तो मैं उनको जो रात रात भर काम करके और अस्पतालों तक ऑक्सीजन पहुंचाने की जो लोग भी कोशिश कर रहे हैं उन सब का मैं धन्यवाद करना चाहता हूं कि इतने पहनत कर रहे हैं चूकि ऑक्सीजन इतनी इस वक्त कीमती है इतनी कम है तो उसका मैनेजमेंट करना बहुत ज़रूरी है तो उसको मैनेजमेंट करने के लिए भी अब कल से ठोस कदम उठाना चालो किया है हमने एक वो पोटल टाइप बनाया है और और जारी कर दिये गए हैं जिसमें हर दो-दो घंटे में मैनिफेक्चरर से लेके और अस्पताल तक एंड यूजर तक हर एक को दो-दो घंटे के अंदर अपनी ऑक्सीजन के पोजीशन बतानी पड़ेगी कि मैनिफेक्चर को बताना पड़ेगा कि पिछले दो घंटे के अंदर कितने ट्रक उसके नि सरकार को पता रहे कि कहां कमी आने वाली है तो इसके अलावा केंदर सरकार से काफी सहयोग मिल रहा है कल भी पूरा दिन केंदर सरकार के अलग-अलग मंत्रालें के साथ हमारे आफिसर की टीम बैठी रही और दोनों टीमें केंदर सरकार और दिली सरकार अच्छे से मिल के काम क कोशिश की जा रही है कि जो भी सप्लाइज आने में दिक्कत हो रही है उन दिक्कतों को दूर किया जा सके और मैं समझता हूं कि आने वाले कुछ दिनों के अंदर ये बहुत जादा अफरा तफरी का जो आलम है ये ठीक हो जाना चाहिए कल मैंने हम पूरी कोशिश कर रहे हैं कि अगर आपके यहां आपके रज्य में आस गर्मेंट में या किसी कंपनी में कोई उक्सिजन की पॉसिबिलिटी हो तो हमें ऑक्सिजन महिया कराइए औक्सिजन टैंकर महिया कराइए कुछ एक रज्यों के साथ बात्चिक भी शुरू हुई है जब भी कुछ कॉंक्रीट नतीजे आएंगे मैं आपको ज़रूर बताऊंगा लेकिन बहुत जादा कठिन परिस्थिती है इन कठिन परिस्थितियों के अंदर सब मिलके काम कर रहे हैं मैं उमीद करता हूं कि यह जो इतनी बड़ी अमर्जंसी क्रियेट हो गई है इससे हम लोगों को जल्द छुटकारा मिलेगा बहुत बहुत शुक्रिया और हाँ बेल आइकन दबाना बिलकुल न भूले